Hello change makers, welcome to the Step Ahead YouTube channel. आज हम बात करेंगे Sewa Fellowship के Interview राउंड की। इसमें हम लोग समझेंगे कि क्या-क्या क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, कैसे आपको उनका आंसर करना है और आंसर और क्वेश्चंस पूरे Interview के दौरान क्या-क्या आपको इंपॉर्टेंट चीजें ध्यान में रखनी है। We will talk about the entire questions. कुछ सेट ऑफ क्वेश्चंस हैं, मोस्टली क्वेश्चंस वही रहेंगे, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है बट थीम एरिया वही रहेंगे। So I think before going ahead, हम सिर्फ यूट्यूब चैनल पर नहीं है, हम सिर्फ वीडियोस नहीं बनाते हैं, हम सिर्फ इंफॉर्मेशन नहीं देते हैं, but we are the virtual as well as real community. So we have the Telegram channel, WhatsApp, uh, groups, we provide the mentorship. Mostly जो पर्पज है वो ये है कि सारे जितने लोग भी Fellowship के लिए अप्लाई कर रहे हैं, सोशल सेक्टर Jobs के लिए अप्लाई कर रहे हैं, हम उन्हें डायरेक्ट इंडिविजुअल मेंटरशिप प्रोवाइड करें। यूट्यूब चैनल पर वीडियोस डालना, इंफॉर्मेशन देना उसका एक हिस्सा है, लेकिन बाकी, बाकी आगे पूरी टीम और देश भर से मेंटर जुड़े हुए हैं जो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट, यानी हम अभी तक सिर्फ और सिर्फ वॉलेंट्री आपको सपोर्ट करते हैं, कोई उसका चार्ज नहीं होता है। तो अगर आप हमारे टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप पर नहीं जुड़े हुए हैं तो आप जुड़ जाइए तुरंत से और आप वहाँ से डायरेक्ट मेंटर के साथ कनेक्ट हो जाइए। Coming to the ahead, so important questions क्या रहेंगे, ये की एरियाज हैं। अबाउट योरसेल्फ, मैं आपको एग्जैक्ट क्वेश्चंस भी आगे वाले स्लाइड में बताने वाला हूँ। अबाउट योरसेल्फ, आपके बारे में क्वेश्चंस होंगे, आपके सीवी से क्वेश्चन होंगे, सीवी उनके पास आपका रखा होगा। Fellowship के रिगार्डिंग क्वेश्चंस होंगे, क्यों आप ज्वाइन करना चाहते हो, और केस स्टडी और बैकग्राउंड के बेसिस पे, और मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके इंटरेस्ट को जांचने के लिए वो क्वेश्चंस करेंगे। So let's understand one by one. पहला एरिया है अबाउट योरसेल्फ। तो आपके बारे में क्वेश्चंस हो सकते हैं, जैसे कि अपने शुरुआत यहीं से होगी, आप अपने आप को इंट्रोड्यूस कीजिए, अपने बारे में बताइए, आपका एजुकेशन बैकग्राउंड क्या है, कहीं आपने काम किया है क्या, या कई बार वो ये भी पूछ लेंगे कि आप जिस डिस्ट्रिक्ट से आते हो, आप जिस जगह से आते हो, उसके बारे में क्या खासियत है, वहाँ पे कोई ट्राइब कम्युनिटी रहती है, वहाँ पे कौन-कौन सी संस्थाएँ काम करती हैं, उस, आ, स्टेट की सरकार ने कोई स्कीम निकाली। तो एक्चुअली आपको अपने डिस्ट्रिक्ट का, अपने स्टेट का, अपने डिस्ट्रिक्ट का पर्टिकुलरली आप जहाँ पे रहते हो, अगर वो फेमस जगह है, उसका हिस्ट्री और सोशियो इकोनॉमिक बैकग्राउंड थोड़ा समझ के जाना चाहिए। <clears throat> जैसे कोई जगह है तो वहाँ पे वो किसी आम के लिए, अमरूद के लिए, किसी स्पेशल आर्ट के लिए स्पेशल है, तो वो अंडरस्टैंड करना पड़ेगा। आपको क्रॉस क्वेश्चंस कर सकते हैं, आपने कहीं पे वॉलंटियर प्रोजेक्ट किया तो उसमें क्या किया। सो लेट्स अंडरस्टैंड कि अब आपको इसका आंसर कैसे करना है वन बाई वन। तो जब भी आप अपना इंट्रो दोगे तो उसमें पहला पार्ट एक से दो line, your demographics, your name, place, या आप उस प्लेस के बारे में कुछ यूनिक चीज़ है वो आप ऐड कर सकते हो। Then come to the educational and work experience. Education में आपने आप स्कूलिंग कहाँ से की है, ग्रेजुएशन कहाँ से किया है, पोस्ट ग्रेजुएशन किया है कि नहीं किया है। Then come to the work experience, अब क्योंकि एक साल का वर्क एक्सपीरियंस आपने डाला होगा उसमें, उसके बारे में आप बताइए।
And then include your volunteering service. आपने कोई एनएसएस का पार्ट रहे हो, एनसीसी का पार्ट रहे हो, आपने कोई छोटा सा इनिशिएटिव लिया है बच्चों को पढ़ाने का, कोई रैली निकाली है, कोई एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़, डिबेट, स्पीच और ग्रुप डिस्कशंस, किसी स्पोर्ट्स में आपने पार्टिसिपेट किया है, इंक्लूड एंटायर दैट। ये सब मिला के आपका इंट्रोडक्शन होगा। Coming to the next part from your CV, तो सीवी आपका उनके सामने रखा होगा। सो मोस्टली क्वेश्चंस आपके एजुकेशनल और वर्क एक्सपीरियंस के अराउंड रहेंगे, क्योंकि वही हमारे सीवी में होता है। लाइक like, पूछ सकते हैं कि आपने इस पर्टिकुलर रोल में क्या किया था, आपने डाला होगा एक वर्क एक्सपीरियंस में, तो इस रोल में आपका क्या रोल था, यहाँ पर आप जब वॉलंटियरिंग कर रहे थे तो आपका क्या रोल था, इस एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी में आप क्या कर रहे थे, आपने वहाँ से क्या सीखा, क्या क्या चैलेंजेस थे। अगर आप कोई जॉब कर रहे हो अभी या Fellowship कर रहे हो, अगर वो कंप्लीट नहीं हुआ है, लेकिन आज के आप क्यों छोड़ना चाहते हो, आपका वर्किंग एक्सपीरियंस क्या है, आपके चैलेंजेस क्या है, तो इस तरह के आप आपको क्वेश्चंस पूछेंगे मोस्टली। इसमें एक ही चीज़ ध्यान रखना है, जो भी आपके सीवी में आप थोड़ा सा डिटेल में पढ़ के जाओ, उनके आसपास के क्वेश्चंस को भी just imagine and try to answer it. Then come to the about fellowship. This is the most important question. They want to understand कि whether you understand about the fellowship और not. So they will ask कि ठीक है, Sewa Fellowship के बारे में बताइए, क्या समझते हैं आप, कौन कौन से की इश्यूज हैं, क्या एरियाज हैं जो जिस पर सेवा फेलो वर्क करेंगे। दे वांट टू अंडरस्टैंड कि आपको Fellowship समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अगर Fellowship समझ में आ रहा है तभी आप उसमें कुछ काम कर पाओगे। क्या तरीका है ऐसे क्वेश्चन को आंसर करने का? Go through the website and make notes about Sewa International, Youth for Seva. ये दो ऑर्गेनाइजेशन है जो इस Fellowship को चलाते हैं। अबाउट Sewa Fellowship, क्या क्या की एरियाज हैं, क्या थीम्स हैं, कौन कौन से लोकेशन है, की फीचर्स क्या हैं, क्या क्या आपको अच्छा लगा जो अट्रैक्ट किया। तो मैं फॉर एन एग्जांपल मैं Sewa Fellowship के वेबसाइट पे जा रहा हूँ, लिंक ऑलरेडी दिया हुआ है, आप जा सकते हो। तो आप ये सम, ये सारा पढ़िए कि Sewa Fellowship is a catalyst initiative for young and innovative minds to stimulate creative solutions to India's most complex problems. So क्या क्या है, एक्सपर्ट मेंटरशिप है, लाइव प्रोजेक्ट है, गाइडेड रिफ्लेक्शंस है, इंटरडिसिप्लिनरी करिकुलम है, स्टाइपेंड सपोर्ट है, hundred week of serving Bharat, ये सारे इसके फीचर्स हैं, राइट। तो ये, ये सारे भी कम्युनिटी ऑफ वन, ये मेंटर्स हैं, इतने शानदार मेंटर्स हैं जो आपके, uh, आपके साथ काम करेंगे। ये कम्युनिटीज़ हैं जहाँ पे काम करना है। जस्ट गोइंग क्विकली, आपको बहुत डिटेल में पढ़ना है, टाइप कम्युनिटीज़ और वो सारे, ये आपको ये सारे क्वेश्चंस एफ ए क्यूज़ के पढ़ना है, कौन कौन से डोमेन है जिस पे ये काम करता है, क्या फेलो को मिलेगा। तो I think thirty thousand per month आपको स्टाइपेंड मिलेगा, बट फिफ्टीन थाउजेंड पर मंथ आपका एडिशनल इन्वेस्टमेंट होगा ऑन द मेंटरशिप पार्ट।
Coming to the next, आपको ये एंटायर पूरा का पूरा प्रोसेस थोड़ा समझ लेना है, राइट। कमिंग टू नेक्स्ट, आपका जो नेक्स्ट, uh, एरिया है that is why you want to join the Sewa Fellowship. तो अगर आप एक बार Sewa Fellowship के बारे में समझ के पता करके रखोगे तो आपको ये वाला क्वेश्चन आंसर करने में बहुत आसानी होगी, राइट। पूछ सकते हैं क्यों ज्वाइन करना है, आपको क्या मिलेगा, क्यों दूसरे Fellowship क्यों नहीं ज्वाइन करना चाहते हो, Fellowship के आप, आप बाद क्या करोगे, क्या कंट्रीब्यूट कर सकते हो, इस तरह के क्वेश्चंस होंगे। क्या करना है, अगेन जो पॉइंट्स आपने बनाए हैं, talk about the unique feature of Sewa Fellowship. आप उन्हें बताइए कि Sewa Fellowship में मेरे को ये मिलेगा, ये यूनिक चीज़ है, ऐसा कुछ है, आई थिंक मैं इसके लिए जा रहा हूँ, मैं मेंटरशिप के लिए जा रहा हूँ, मैं ग्राउंड वर्क के लिए जा रहा हूँ, मेरा इंटरेस्ट भी वही है। आपके अपने अभी करंट रोल या इंटरेस्ट से कनेक्ट करिए। हो सकता है आपने कोई कोर्स किया हो, उससे ये कनेक्ट हो कि मैं जस्ट मैंने सोशल वर्क किया है, सोशियोलॉजी किया है, पॉलिटिकल साइंस किया है, कुछ भी किया है, आई थिंक मैं ग्राउंड पे जाके इसको इम्प्लीमेंट करना चाहता हूँ, मेरा इंटरेस्ट है, मुझे सोशल सेक्टर में अपना करियर बनाना है। Tell how this can transform your life. उनको बताइए कि ये जो Fellowship है वो आपके लाइफ के लिए कैसे इंपॉर्टेंट है, कैसे आपके लाइफ को ट्रांसफॉर्म कर सकता है। लॉन्ग टर्म गोल से आप कनेक्ट करिए कि मेरे को लॉन्ग टर्म में मान लो, आ, मेरे को सोशल सेक्टर में जाना है, मेरे को टीचर बनना है, मेरे को आ, कोई अपना ऑर्गेनाइजेशन शुरू करना है। I am just giving an examples. ये Fellowship कैसे हेल्प करेगा, जो कम्युनिटी में ग्राउंड पे वर्क करके, कम्युनिटी पे के साथ वर्क करके मेरे को ये, ये सारे स्किल्स आएंगे जिससे मैं हेल्प कर सकता हूँ। Include what you get and what you can contribute. तो आप ये तो इंक्लूड करिए ही कि मैं, मुझे क्या-क्या मिलेगा, बट आप ये भी इंक्लूड करिए कि मैं इस बैकग्राउंड से आता हूँ तो मैं Sewa Fellowship में इस तरह से कॉन्ट्रीब्यूट कर सकता हूँ, मेरे को Bharat में अपनी सेवा देने का, Bharat के लिए, अपने नेशन के लिए सेवा देने का मौका मिलेगा। I am randomly taking, just you can, you need to write it down exactly क्यों जाना चाहते हो आप, at least 4 to 5 reasons. Coming to the, uh, again next part, case studies और असाइनमेंट बेस्ड क्वेश्चन। आप मोस्टली तो अभी नहीं पूछ रहे हैं, but they might ask, like पहले तो आपके असाइनमेंट के बारे में कैसे आपने किया, हो सकता है उसके अराउंड 2-4 क्वेश्चन पूछ लें, क्या चैलेंजेस आए, क्या आपके लर्निंग्स हुए, कुछ सॉल्यूशंस, अगर आपने प्रॉब्लम फाइंड आउट किया तो उसका क्या सॉल्यूशन हो सकता है। What you will do in X situation means वो कोई सिचुएशन दे देंगे, सपोज that कि किसी कम्युनिटी में ये पर्टिकुलर प्रॉब्लम है, उसको आप कैसे सॉल्व करोगे, कोई कम्युनिटी में ये पर्टिकुलर थ्रेट है, आप उसको कैसे सॉल्व करोगे। और mostly question based on situation in fellowship, कि आप, आ, किसी एनजीओ के साथ रह, जो उन्होंने असाइनमेंट में ऑलरेडी पूछ लिया है, मोस्टली पूछेंगे नहीं, बट फिर भी आप प्रिपेयर होके जाओ। सो आई थिंक इसके अलावा और कोई आप, एरिया नहीं है जहां से वो क्वेश्चन पूछ रहे हैं, बट कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो आपको समझना चाहिए। बी कॉन्फिडेंट, बी ऑनेस्ट, क्योंकि वो आपको इधर उधर से कई सारी तरफ से क्वेश्चन पूछ के ना ऑनेस्टी जो भी है आपका वो निकाल लेंगे।
Read about Sewa and your CV. Sewa fellowship के बारे में अच्छे से पढ़ लीजिए, पॉइंट्स बना लीजिए, नोट्स, और अपने सीवी को भी अच्छे से पढ़ लीजिए, ठीक है। Write why you want to join, exact answer लिख लीजिए पहले कि आप क्यों ज्वाइन करना चाहते हो। जब भी आप बात करिए answer patiently and show your interest. हर एक आंसर में, आपके पूरे कन्वर्जेशन में आपका एक्साइटमेंट, आपका इंटरेस्ट उनको शो होना चाहिए कि आप इस Fellowship को करना चाहते हो। This fellowship really excites you, तो वो आपकी आवाज़ में, आपके एक्सप्रेशन में, आपके कन्वर्जेशन में दिखना चाहिए। And finally join mocks by Step Ahead. So we are providing free of cost mock interviews. आप मॉक ज्वाइन करिए और मॉक में आप, हम आपसे यही सारे क्वेश्चन पूछेंगे, आपके आंसर्स के आधार पर we will give you the feedback, और वो फीडबैक आपको हेल्प करेगा कि आपको अपने आंसर को कैसे डिजाइन करना है और उनको कैसे देना है। ये हमारा इस क्यू आर कोड को आई थिंक लिंक डिस्क्रिप्शन में भी है, ये नंबर है क्यू आर कोड को, ये मेल भी है, क्यू आर कोड को स्कैन करके आप टेलीग्राम ग्रुप के चैनल पर जुड़ सकते हैं। और मैंने Mock Interview के फॉर्म को कमेंट में भी दिया हुआ है, पिन किया है और डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ है। फॉर्म भर दीजिए, Mock Interview करिए, team will connect you, they will guide you exactly जैसे मॉक होता है सेवा का, they will take the entire mock interview according to that. So I think thanks a lot. अगर आपको और कोई आप, ज़रूरत है, आपको लगता है कि और कोई सपोर्ट की आवश्यकता है तो आप हमें बताइए। दूसरा, हमने असाइनमेंट पर भी एक वीडियो बनाया है, अगर आपका असाइनमेंट अभी तक नहीं हुआ है just check out on the Step Ahead channel. ये अगर आप देखोगे तो असाइनमेंट को कैसे पूरे करें, 35 मिनट का वीडियो है, बहुत डिटेल में है एग्जाम्पल के साथ, तो आप इसको भी देख सकते हो। और दूसरे Fellowships के लिए जैसे दिल्ली, दिल्ली गवर्नमेंट के चेंज मेकर्स का Fellowship है, अभी हम लोग, अ, एक, अ, जो चेंज मेकर फेलो हैं उनके साथ भी वीडियो रिकॉर्ड करने वाले हैं। So do check out that, that video. We will also, uh, conduct the mock interviews for these, uh, these fellowships. So keep checking, subscribe this YouTube channel. But most importantly, as I said, कि हम सिर्फ यूट्यूब पर नहीं है, हम रियल, uh, कम्युनिटी भी है टेलीग्राम और व्हाट्सएप पर। So do, uh, join these channels and get the benefited most. All the best, keep step ahead, keep growing, because that is the only way to live the life. Thank you so much.